अशोक एलोट जी, मोहन प्रकाश जी, संजे निरुपम जी, अशोक चोहान जी, कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब स्टेज पे बैटे हुए सीनियर नेता और यहां दूर दूर से आये हुए हमारे सब कार्य करता, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां दिल से बहुत-बहुत स्वागत और नमस्कार माजा सर्वना नमस्कार, अपन सग्ड़े कशे आहत, हिंदुस्तान में बहुत सारे बहुत सारे शहर हैं, मगर मुंबई हिंदुस्तान में बहुत सारे शहर हैं, मगर मुंबई एक शहर है, जो सब को जोड़ने का काम करता है, देश में से, विदेश में से कोई भी आता है, मुंबई उसके रंग को, उसकी जात को, उसके धरम को भूल जाता है, और मुंबई उसको अपना मानता है, और मैंने ये काफी लोगों से पूछा है, जो मुंबई में रहते हैं, कि मुंबई में और बाकी शहरों में क्या फरक है, और सब के सब कहते हैं, कि मुंबई में काम की पहचान होती है, जो व्यक्ति करके दिखाता है, उसकी पहचान होती है, और मुंबई सब को लेकर एक साथ आगे बढ़ता है, और इसके कारण मुंबाई हिंदुस्तान का कमर्शल कैपिटल है और आस्ते आस्ते दुनिया के कमर्शल कैपिटल बनने के रास्ते पे चला जा रहा है जैसे मुंबाई सबको एक साथ लेकर चलती है वैसे ही कॉंग्रेश पार्टी सबको लेकर आगे वड़ती है प्रदान मंत्री चुनाओ के पहले कहते थे पूछते थे कि कॉंग्रेश पार्टी ने क्या किया चार साल हो गए और आज हिंदुस्तान में एक व्यक्ति नहीं है जो इस बात का जवाब नहीं दे सकता है कॉंग्रेश पार्टी ने हिंदुस्तान के किसी व्यक्ति को डरा कर किसी भी व्यक्ति को कुचलने का काम नहीं किया कॉंग्रेश पार्टी ने देश को जोडने का काम किया जात नहीं पहचानी धर्म नहीं पहचाना रंग नहीं पहचाना सिर्फ एक बात पहचानी क्या ये व्यक्ति हिंदुस्तान का व्यक्ति है अगर ये हिंदुस्तान का व्यक्ति है तो ये हमारा है और इसके साथ हम आगे चलेंगे मीडिया के मित्रें यहां खड़े हैं मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ और आपसे यहां कहना चाहता हूँ कॉंग्रेस पार्टी के सरकार में जो आज आपके दिल के अंदर दर्द है दुख है घबराठ है वो कभी पहले पैदा नहीं हुई थी हमारी जब सरकार हुआ करती थी आप खुल के हमारे बारे में हमारी सरकारों के बारे में बोल सकते थे बिना डरे आप बोल सकते थे यह दिया कॉंग्रेस पार्टी ने आपको तो चार साल में नरेंद्र मोदी जी ने प्रधान मंत्री जी ने बीजेपी ने और आरेसेस ने मुंबई को और हिंदुस्तान को किया दिया शुरुआत में कहा मुंबई से कहा साल में दो करोड युवाओं को प्रधान मंत्री रोजगार देगा दो करोड युवाओं को साल में प्रधान मंत्री रोजगार देगा और लोकसभा में उनके मंत्री कहते हैं आठ साल से सबसे जादा बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में है 24 गंटे में 24 गंटे में चाइना पचास हजार युवाओं को रोजगार देता है और बीजेपी की सरकार 24 गंटे में पूरे हिंदुस्तान में 450 युवाओं को रोजगार देती है शक्ति किसको देंगे धाई लाग करोर रुपे हिंदुस्तान के 15-20 सबसे हमीर लोगों का करजा माफ किया है किसान दिन भर होता है हमारा भी करजा माफ कर दीजिए अरुन जेटली जी कहते हैं किसान का करजा माफ करना हमारी पॉलिसी नहीं है मेक इन इंडिया की बात की और जो सच मुझ में मेक इन इंडिया करता है जो अपना खून पसीना देकर दिन भर काम में लगा रहता है जिसको अगर आपने इतनी से भी शक्ति दे दी वो चाहिना से कॉम्पेटिशन कर जाएगा कौन है धारावई का गरीब व्यक्ति जो दिन भर लगा रहता है उसको आप इतनी से भी शक्ति नहीं देते हो इतना भी पैसा नहीं देते हो क्या गलती की उसने आठ नोवेंबर को आप कहते हो पांत सो रुपे का हजार रुपे का नोट मुझे अच्छनी लगता है रद कर दिया मगर आपने ये भी नहीं सोचा कि मुंबाई के छोटे दुखानदार का क्या होगा सोने का बिजनेस जो करते हैं उनका क्या होगा गरीब लोगों का क्या होगा मजदूरों का क्या होगा वो अपना पूरा काम कैश में करते हैं हसते हुए प्रधान मंत्री ने पांच सो रुपए और हजार रुपए के नोट को रद किया हसते हुए मगर एक सेकंड उन्हों नहीं सोचा कि मुंबाई की गरीब जनता बिना पांच सो और हजार रुपए के नोट के क्या करेगी वहां नहीं रुके निरव मोधी 35,000 क्रोड रुपए उठाके भाग सकता है मालिया 9,000 क्रोड रुपए लेके भाग सकता है ललित मोधी भाग सकता है वो भी भाग जाएगा मैं आपको बता रहा हूँ मैं आपको बता रहा हूँ गुजरात में बच के निकले हैं करनाटा का में हारे हैं मध्यप्रदेश, चतिसगर और राजिस्तान में दिखाई नहीं देंगे और फिर 2019 में मुंबाई में, महराष्ट्रा में, पूरे देश में कॉंग्रेस पार्टी और विपक्ष बीजेपी को चुनाओ हरागे दिखाएगी आप मेरी बात मत मानो आप मेरी बात मत मानो आप ध्यान से प्रधान मंत्री जी का चहरा देखो आप ध्यान से देखो उनके भाशन सुनो अवाज में घबराट है मेरी अवाज में तो घबराट नहीं है ना क्योंकि मैं सच्चाई का सिपाई हूँ मगर प्रधान मंत्री जी ने पूरे देश को बातने का काम किया है नफरत फलाने का काम किया है युवाओं को किसानों को गरीब लोगों को दोका दिया है और वो जानते हैं कि हिंदुस्तान की जनता सत्य को समझती है और हिंदुस्तान की जनता भूलती नहीं है तो अगर आप उनकी आवाज ध्यान से सुनेंगे आवाज में घबराठ है और उनके जो मित्र हैं और वो अधर अधर घूम रहे हैं मगर नुक्सान किसका हुआ पिछले चार सालों में नुक्सान हिंदुस्तान का हुआ नुक्सान मुंबई का हुआ किसानों का हुआ युवाओं का हुआ हमारा मुकाबला देखिए सीधी सी बात है आज दुनिया में दो देशों के बीच में मुकाबला है उबामा जी राष्ट्रपती थे उन्होंने कहा कि भविश्य दो देशों का है चीन और हिंदुस्तान चीन तेजी से आगे दोड़ रहा है आप अपने फोन को देखिए शर्ट को देखिए पतलून को देखिए कैमरा को देखिए जूते को देखिए उस पर मेड इन चानल लिखा है हमारे युवाओं जब फोन खरीते है या कोई गाड़ी खरीता है मेडिंग चानल वाला फोन तो फाइदा चानल के युवाओं को होता है पैसा इधर से उधर जाता है हमारे युवाओं में कोई कमी नहीं है हिंदुस्तान का हर युवा अपनी सरकार से रोजगार मांग रहा है ये फ्री गिफ्ट नहीं मांग रहा है ये ये नहीं कह रहा है कि भईया मुझे तोफा दो युवा कह रहा है कि मैं युवा हूँ मेरे अंदर शक्ती है मैं देश का भला करना चाहता हूँ मुझे रोजगार दो मैं चाइना से मुकाबला करना चाहता हूँ देश का युवा ये कह रहा है और प्रधान मंत्री कह रहे हैं नहीं तुम अपने देश को फायदा नमच पोचाओ तुम एक दूसरे से लड़ो तुम एक दूसरे से लड़ो रोजगार की कोई जरुवत नहीं काम करने की कोई जरुवत नहीं मैं प्रधान मंत्री हूँ मेरे भाशनों से हिंदुस्तान चलेगा मगर अंत में सचाई को पहचानना पड़ेगा अंत में इस देश के युवाओं को रोजगार दिलवाना पड़ेगा और इस देश के किसानों की रक्षा करनी पड़ेगी और कोई रास्ता नहीं है मैं अगर यहां आपको जूट बोलू कि भाईया मेरे भाषनों से हिंदुस्तान साफ हो जाएगा मेरे भाषनों से हर व्यक्ति के जेब में पंद्रा लाग रुपे घुज जाएंगे मेरे भाषनों से दो करोर युवाओं को रोजगार मिल जाएगा हिंदुस्तान का नुक्सान होगा शायद कुछ दिन मेरा फाइदा हो जाए मैं आपको जूट बोलके आपके वोट ले लूँ मगर देश का नुक्सान होगा इसलिए कॉंग्रेस पार्टी की नेता ये काम नहीं करते हैं हमारे स्टेट से आपको सच्चाई सुनाई देती है आप देखिए देखिए यूपिया की सरकार थी किसानों का डेलेगेशन आया मनमोहन सिंग जी के आफिस में गया बाकी नेताओं के पास गए सोनिया जी के पास गए मेरे पास आये और उन्होंने एक बात कही उन्होंने कहा राहूल जी आप हमें एक बात का जवाब दीजिए अमीर व्यक्ति बैंक में जाता है उसके लिए लाल कालीन लग जाती है हम दिन बार काम करते हैं खून पसीना देते हैं हम बैंक में जाते हैं हमें कहते हैं तुम्हारे उपर कर्जा है तुम्हें हम बैंक लोन नहीं देंगे अमीर व्यक्तियों का कर्जा माफ हो जाता है हमारा कर्जा माफ क्यों नहीं होता दस दिन के अंदर सत्तर हजार करोर रुपे यूपीय सरकार ने कॉंग्रेस पार्टी ने माफ करके दिखा दिया एक तरफ निरव मोधी 35,000 क्रोर रुपे लेकर भाग जाता है प्रदान मंत्री ची निरव मोधी को और मेहुल चौक्सी को मेहुल भाई और निरव भाई कहते हैं मैं नहीं कह रहा हूँ टीवी के टीवी में आया प्रदान मंत्री ची मेहुल भाई कह रहे हैं वो 35,000 क्रोर रुपे लेकर भाग जाता है और नरेद्र मोधी ची के मुझे एक शब नहीं निकलता है अमिच्छा जी का पुत्र सबकी आँख के सामने 50,000 रुपे को 80 करोड में बदलता है यहाँ पर बहुत सारे वियापारी हैं यहाँ पर कोई ऐसा वियापारी है जो तीन महीने में 50,000 रुपे को 80 करोड में बदल सकता है आपको एक नहीं मिलेगा पूरे मुंबई में गपर सिंग टैक्स ने नोट बंदी ने सब बिजनस बंद कर दिये अमिच शाह जी के पुत्र के बिजनस को कुछ फरक नहीं पड़ा वो दूसरा बिजनस है नहीं मैंने कहा है नरेंद्र मोधी जी ने प्रदान मंत्री जी ने कहा था कि मैं देश का चोकिदार बनना चाहता हूँ अब देखो लोग हस रहे है अब लोग हस रहे है मैं पताता हूँ क्यूँ क्यूंकि आप गल्ब समझे नरेंद्र मोधी जी हिंदुस्तान के 15-20 सबसे अमीर लोगों के चोकिदार बनना चाहते थे जरूर चोकिदार बने रक्षवो उनकी कर रहे है डाई लाग करोड रुपे की जरूरते लेओ चलो भहिया मैं आपका चोकिदार हूँ लो पैसा और किसान देखता जा रहा है युवा सवाल पूर्टता जा रहा है ये सचा ही है अब इनसे लड़ को उन सकता मैं आपको बताता हूँ विपक्ष के एक नेता है मेरे पास सीनियर नेता नाम नहीं लूँगा फंक्षन में गया था मेरे साथ एक दो गंटे बैठे गाड़ी में मुझे से कहते हैं राहूल जी मैं पचास साल से पचास साल से मैं कॉंग्रेस पार्टी के खिलाब लड़ रहा हूँ और पचास साल बाद मुझे बात समझ आई कि कॉंग्रेस पार्टी ही देश की रक्षा कर सकती है और अगर बीजेपी को हराना है तो विचारधारा की लड़ाई है और बीजेपी आरेसेस की विचारधारा को सिरफ कॉंग्रेस और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा हरा सकती है और यह सीनियर नेता है विपक्ष का नहीं अड़वानी नहीं मगर देखिए मुझे थोड़ा खराब लगता है मुझे शायद बोलना नहीं चाहिए मगर मैं बोल देता हूँ मुझे खराब लगता है देखिए अड़वानी ची के खिलाफ हम लड़े और अड़वानी ची को कॉंग्रेस पार्टी ने हराया 2004 में 2009 में हम उनके खिलाब लड़े और मुझे कापी दुख होता है प्रणान मंत्री ची हिंदू धर्म की बात करते हैं मैं फंक्शन में जाता हूँ अमबेटकर ची का फंक्शन हुआ पार्लमेंट में अलग-अलग फंक्शन होते हैं मैं अड़वानी ची की रक्षा करता हूँ मैं उनकी इज़्दत की रक्षा करता हूँ मैं उनके साथ खड़ा होता हूँ और मैं उनको आगे खड़ा करता हूँ और जो उनके शिश्य थे नहीं नहीं धर्म की बात होती है नहीं मैं करता हूँ हमारे धर्म में गुरु से बड़ा कोई नहीं होता है गुरु से बड़ा कोई नहीं होता है मतलब गुरु जो ग्यान देता है प्रधान मंत्री जी का गुरु कौन था L.K. अडवानी और प्रधान मंत्री जी ने अपने गुरू का का किया मतलब function में उनकी इज़त नहीं रखते हैं मैं देखता हूँ और उनकी रक्षा कौन करता है Congress Party और Congress Party की विचार धारा ये फरक है ये फरक है कल में गया वाजपाई जी के खिलाफ कौन लड़े थे हम लड़े थे मकर जब वो बिमार है पहले में वहाँ गया क्योंकि मैं Congress Party का सिपाई हूँ और मैं बात समझता हूँ कि जरूर वाजपाई जी हमारे साथ हमारे खिलाफ लड़े मकर वाजपाई जी ने हिंदुस्तान के लिए काम किया वाजपाई जी हिंदुस्तान के प्रदान मंत्रिये रहे और हम उस पत का आदर करते हैं और अगर वाजपाई जी आज बिमार है तो हम जाके उनके साथ खड़े होंगे ये हमारा इतिहास है और ये हमारा धर्म है शायद थोड़ा जादा बोल गये मैं तो मेरा कहना है देश कही होगा देख रहा है और घबराया हुआ है क्योंकि आज उसे रास्ता नहीं दिख रहा है हिंदुस्तान के लिए काम करना चाहता है रोजगार चाहता है मगर उसको रास्ता नहीं दिख रहा है और उसके दिल में एक भावना है कि मैंने अपने प्रधान मंत्री पे भरोसा किया था और प्रधान मंत्री ने वो भरोसा तोड़ा और आज वो सोच रहा है कि रोजगार मुझे कहां से मिलेगा और वो ही भावना किसान के दिल में है किसान कहता है दिन पर मैं काम करता हूँ मोधी जी ने सही दाम देने की बात की थी कर्जा माफी की बात की थी मैं अकेला लड़ रहा हूँ मेरी सरकार में यसाथ नहीं खड़ी यह बावना देश के किसानों के दिल में युवाओं के दिल में है किसानों की रक्षा और युवाओं को रोजगार सिर्फ एक शक्ती दे सकती है उसका नाम है कॉंग्रेस पार्टी और कोई नहीं कर सकता है और अगर कॉंग्रेस पार्टी को ये काम करना है स्टेज पे नेता बैटे हैं मैं यहां भाशन दे रहा हूँ मगर हमारा जो सिनापती है वह वहाँ खड़ा हुआ है तो चुनाव जिताता कौन है चुनाव जिताता कॉंग्रेस पार्टी का वर्कर है और मैंने दिल्ली में एक बात कही थी मैंने कहा था देखिये जो कॉंग्रेस पार्टी का वर्कर है चाहिए कुछ भी हो जाए कॉंग्रेस पार्टी के वर्कर क्या आदर होगा और उसकी रक्षा होगी अब आप जाईए आप घूमते हो आप गुजरात जाओ और गुजरात में हम चुनाओ लड़े और गुजरात के कॉंग्रेस के कार्यकरता से जाके पूछो क्या चुनाओ में पैरिशूट से किसी को टिकेट मिला हाँ या ना और फिर करनाटक जाओ और करनाटक के कार्यकरताओं से पूछो जब टिकेट का निन्ने लिया गया था क्या Congress Party से के कार्यकरता से पूछ कर लिया गया था हाँ या ना आपको जवाब मिल जाएगा मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ आपकी Congress Party की वर्कर की रक्षा मैं करूँगा और आपको संगटन में आगे बढ़ाने का काम आपकी आवाज सुनने का काम वो मेरी जिम्मधारी है और मैं आपको करके दिखाऊंगा हमने राजिस्तान में हमने राजिस्तान में आपकी शक्ती के लिए शक्ती प्रोजेक्ट तियार किया है हम आपको शक्ति देना चाहते हैं हम चाहते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी के हर कार्यकरता की आवाज हर कार्यकरता की आवाज कॉंग्रेस पार्टी की निताओं तक पहुँचे और कॉंग्रेस पार्टी के अंदर गुंजे हम समझते हैं कि लाटी आप खाते हो बोलिंग बूट पे आप लड़ते हो BJP का जो जूट है उसके खिलाफ आप लड़ते हो और हम आपकी कटिनाईया समझते हैं और मैं आपको यह मेसेज देना चाहता हूँ कि यह पार्टी आपकी है यह पार्टी आपकी है नेताओं की नहीं है आपकी है और इस पार्टी में सबसे जरूरी जगे आपकी है मगर आपकी भी एक जिम्मधारी है विचारधारा की लड़ाई है और आप हमारी विचारधारा को बहुत अच्छी तरह समझते हो सब को एक साथ ले जाना है जैसे मुंबाई देश को जोडती है वैसे कॉंग्रेस पार्टी देश को जोडती है देश को जोडने का काम करना है जहां भी बीजेपी और आराएसस के लोगं आग लगाते है नफरत फैलाते है वहां कॉंग्रेस पारटी का कारे करता सीधा पहुँचना चाहिए कहता है हाँ ठीक है तुम नफरत फैलाओ, मैं प्यार फैलाता हूँ तुम आग लगाओ, मैं पानी डालता हूँ यह आपका कान है, यह आपकी जिम्मेदारी है एक के बाद एक जुट बोलते हैं आपके पास लिस्ट है पंदरा लाग रुपे बैंक अकाउंट में दो करोड युवाओं को रोजगार किसानों को सही दाम एक तरफ दूसरी तरफ नोट बंदी गपर सिंग टैक्स चाइना के राश्टरपती के साथ जूला जूलना धोकलाम राफाइल डील अमिच शाग पूत्र पियूश गोयल लिस्ट है आपके पास अब आप जनता के बीच में जाईए लिस्ट निकालिए और शुरू कीजिए जनता को सच्चाई बताईए ये हमारे जो मित्र खड़े हैं इनकी गलती नहीं है इनको डरा रखा है देखो हसरे हैं इनको डरा रखा है मगर ये भी हमारे हैं हमें इनकी भी रक्षा करनी है और प्रेस के जो हमारे मित्र हैं आप थोड़ा सा तो बोल दिया करिए थोड़ा सा राफाइल के बारे में थोड़ा सा अमेच्छा जी के बारे में उनके पुत्र के बारे में प्यूश गोहल जी के बारे में मैं जानता हूँ आपके उपर बहुत दवाब पड़ता है आपके जो मालिक है उनके उपर भी दवाब पड़ता है हम सब कुछ जानते हैं समझते हैं तो मिलकर देखिए आप देखना मैं आपको बता रहा हूँ मैं आपको बता रहा हूँ अभी ये अभी चुनाव से अभी एक साल बचा है एक साल बचा है अभी ये थोड़ा गबराई हुए है आस्ते आस्ते ये भी खुलना शुरू हो जाएंगे छे महीने में देखना ये बदल जाएंगे और चुनाव के दो तीन महीने पहले इनकी बात सुनना फिर पुरा बहरा आएगा अमिट शाह प्यूश गोयल प्राइम मिनिस्टर राफाइल सब कुछ बहरा आएगा और मिलकर हम सब मिलकर पुरा हिंदुस्तान मिलकर बीजेएपी को चुनाव हिराएगा तो आप दूर दूर से आए दिल से आपका मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ एक आकरी बात मैंने सोची मैं गेलोड जी से भी बात की कल कॉंग्रेस पार्टी का नया ओफिस बन रहा है बिल्ली में मैंने सोचा कि आजादी के समय कॉंग्रेस पार्टी के लोगों ने बहुत बलेदान किया हमारे बहुत सारे कारे करता मारे गए नेता मारे गए जिल में समय काटा उसके बाद अलग-अलग प्रदेशों में हमारे कार्यकरता मारे गए पंजाब में हजारों कार्यकरता असाम में मीजोराम, नागा लैंड, केरला अलग-अलग प्रदेशों में कांग्रेस पार्टी के कार्यकरताओं ने अपनी जिन्दगी थी अपना खून दिया तो मैंने सोचा कि नए आफिस में हमें एक दिवार बनानी चाहिए और इस दिवार पे उन लोगों के नाम होने चाहिए जिन्होंने कॉंग्रेस पार्टी के लिए और हिंदुस्तान के लिए कुर्बानी दी और शायद उस दिवार में यहाँ ऐसे भी लोग होंगे जिनके परिवार के लोगों का नाम उस दिवार पे होगा आपने बलिदान किया है आपके परिवारों ने अपना खून पसीना दिया है जब सावरकरजी ठिठी लिख रहे थे नहीं माफी मांग रहे थे जब हाँ चोड़के हाँ चोड़के ऐसे माफी मांग रहे थे मुझे माफ कर दो कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता कॉंग्रेस पार्टी के नेता जेल में समय काट रहे थे कोई 15 साल, कोई 20 साल, कोई 25 साल, यह फरक है हम में और उन में, हमारे लोगों ने कुर्बानी दिये, कुर्बानी क्यों दी हिंदुस्तान को बनाने के लिए दिये, जोडने का काम किया है, और आप लोग हर रोज ये काम करते हो, जब RSS जूट बोलता है, BJP का कोई कार्य करता है, जूट बोलता है, आप जाके सच्चा ही उसके सामने रखते हो, आप देश की सेवा कर रहे हो, दिल से मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, नमस्कार, जहिर!